हेलो एंड नमस्कार फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज हमारे पास है एक लावा कंपनी का, ये आप मोबाइल देख सकते हैं। इसका मॉडल नंबर है डब्लू पच्चीस अठारह एस ए आर, ये इसका मॉडल नंबर है। तो फ्रेंड्स ये मोबाइल है हमारे पास और इसको चालू करके हम आपको दिखा देते हैं कि आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो फ्रेंड्स अभी हम इसको चालू करेंगे और आपको इस मोबाइल की प्रॉब्लम का जो है बताएंगे कि क्या इसमें प्रॉब्लम है और इसका कैसे सॉल्यूशन करना है। तो फिलहाल अभी मोबाइल चालू हुआ, आप सुन सकते हैं कि कोई भी जो है वॉइस नहीं मिली है हमको और प्रॉब्लम भी आप स्पष्ट देख सकते हैं। तो प्रॉब्लम फ्रेंड्स ये है कि इसमें जो है headphone jack जो है लगा हुआ है और इसमें headphone jack को कैसे रिमूव करना है वो हम आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले हम आपको ज़्यादा झाम-झाम ना बता के, दुनियादारी के चक्कर में ना पड़ के सीधा-सीधा शॉर्ट बता देते हैं कि यहाँ पे जो जैक के साइड में जो भी धूल मिट्टी जमी होती है सबसे पहले तो उसको क्लीन कर लेना है। तो हमने ब्रश से क्लीन कर लिया है और इस साइड में आप देख सकते हैं, इस साइड में जो चार्जिंग जैक और headphone jack के बीच में सबसे ऊपर, यानी कि सबसे ऊपर दो कंपोनेंट लगे हैं जो आप देख सकते हैं। आपको देखने में थोड़ी दिक्कत होगी लेकिन हम आपको पूरी डिटेल में दिखाएंगे। अभी आपको अभी दिक्कत होगी, फिलहाल इस इनको दोनों को तोड़ देना है जो सबसे ऊपर है। हम आपको डिटेल में बताएंगे किनको हमने तोड़ दिया है और अच्छे से क्लीन करके आपको दिखाने का पूरा प्रयास करेंगे। तो हमने छोटे-छोटे से दो कंपोनेंट को यहाँ से निकाल दिया है और कौन से कंपोनेंट को निकाला है पूरा प्रयास करेंगे आपको दिखाने का। और आप भी इस तरीके से इस प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन परमानेंटली कर सकते हैं। और अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना फ्रेंड्स, और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटी को दबा के ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दोनों जैकों के जस्ट बगल में यहाँ पे दो कंपोनेंट लगे हुए थे, ये गो, गो, गोले के बीच में यहाँ से हमने दो कंपोनेंट को हटा दिया। तो अभी देख लेते हैं हमारी प्रॉब्लम जो है डेफिनेटली सॉल्व हो गई है और हो ही जाती है बस दो कंपोनेंट हटाने से। फिलहाल प्रॉब्लम ये सॉल्व हो चुकी है और सुन सकते हैं आप भी, वॉइस भी आई होगी। तो फ्रेंड्स अभी इसमें प्रॉब्लम ये है कि अभी इसमें जैक कभी काम नहीं करेगा, जो जैक ये headphone jack है वो काम नहीं करेगा, बाकी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर देना।